सच में ये मूवी मैं कोई बिना एक्सपेक्टेशन लिए देखने बैठा था और अब तो हकीकत हो गई है कि आप बिना कोई एक्सपेक्टेशन लिए कोई मूवी देखने बैठते हो या कोई मूवी देखने जाते हो या सीरीज़ जो भी है तो वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। और इसके विपरीत, इसके अपोजिट अगर आप किसी मूवी या सीरीज़ से बहुत ज़्यादा उम्मीदें लगा के बैठ जाते हो, उससे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन ले लेते हो, तो वो आपको डेफिनेटली ज़्यादा मेजोरिटी के टाइम में आपको वो निराश ही करती है। तो ऐसा ही मेरे साथ इस मूवी के साथ हुआ। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Mirage मूवी के बारे में जो 2018 में आई थी और मैंने ये मूवी नहीं देखी थी। अभी फ़िलहाल वैसे ही कहा ना, बिना कोई एक्सपेक्टेशन लिए मैं ऐसे ही स्क्रॉल डाउन कर रहा था तो ये मूवी देखने का मन कर गया, तो मैंने ऐसे देख ली इस मूवी को। और मैं सच कहूँ, ये मूवी देखकर मैं कोई पछता नहीं रहा हूँ। मैंने सच में ये मूवी देखकर मतलब बहुत इंजॉय किया है मूवी देखते टाइम। इसे डायरेक्ट किया ओरियोल पाउलो ने। अब इसके कास्ट के नाम मैं नहीं बता सकता क्योंकि इतने अजीब से वो नाम है, अजीब से क्या यार, उनकी कंट्री के अकॉर्डिंग उनके नाम जैसे रखे जाते हैं वो वैसे, बट उनके नाम लेना, उनके प्रोनाउंसिएशन जो है वो मुझसे नहीं हो पाएगा, तो वो स्किप करते हैं। कहानी पर जाने से पहले मैं एक छोटी सी वार्निंग दे देता हूँ कि इस वीडियो में है वो स्पॉयलर्स हो सकते हैं, मुझे भी नहीं पता वो आप उसे स्पॉयलर समझें या नहीं समझे, बट फिर भी एक चेतावनी देनी तो बनती है क्योंकि अब काफ़ी सारे बोलते हैं कि स्पॉयलर्स मत दो, मूवी का इंटरेस्ट ख़राब हो जाता है, तो पहले ही एक चेतावनी देकर चल रहा हूँ क्योंकि ये 2018 के अंदर आई मूवी है, तो मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट ये कर रहा हूँ कि बहुत से लोगों ने मूवी देख रखी होगी। तो इसकी कहानी शुरू होती है 2014 में एक परिवार एक घर में रहने आया, एक नए घर में रहने आया। उस परिवार में Vera Roy नाम की एक लेडी, उसके हस्बैंड डेविड और उन दोनों की एक छोटी बच्ची है। अब होता क्या है कि वो 2014 में जिस घर में रहने आए, 1989 में उसी घर में, यानी पच्चीस पच्चीस साल पहले उसी घर में एक Nico नाम का एक छोटा लड़का, दस साल का एक लड़का और उसकी माँ उसी घर में रहा करते थे। और Nico को बहुत ज़्यादा शौक था वीडियो बनाने का, तो एक उस टाइम जो 1989 के टाइम में जो वीडियो रिकॉर्डर आते थे, तो वो वीडियो रिकॉर्ड करता था और अपनी वीडियो टीवी पर देखता था, जो उसके टाइम में वहाँ पे रखा हुआ हमें इस मूवी में देखने को मिलता है। नाइन्थ ऑफ नवंबर 1989 और नाइन्थ ऑफ नवंबर 2014 को सेम तूफान, यानी 25 साल बाद एक तूफान सेम रिपीट होता है और इसी तूफान के कारण एक कनेक्शन बनता है कि 1989 में Nico जो है वो अपने घर में वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था और उसी वक्त एक Vera Roy को अपने घर में सेम वीडियो रिकॉर्डर और टीवी मिलता है, तो वो अचानक से ऑन हो जाता है 2014 में। तो वो जब जाके उसे देखती है तो वो उसे दिखता है कि Nico जो है वो वीडियो रिकॉर्ड कर रहा है। उसे स्टार्टिंग में लगता है कि ये तो एक कोई वीडियो ऐसी चल रही होगी, लेकिन जब Nico उससे बात करता है तो उसे पता चलता है कि हाँ ये तो एक्चुअल में जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो रही है वैसे ही हो रहा है। ये ये सब चीज़ें हो रही होती हैं क्योंकि जो तूफान है उसकी वजह से पता नहीं कौन सा एक कनेक्शन बन जाता है, क्योंकि वही सेम तूफान नाइनटीन नाइनटीन एट्टी नाइन में आया हुआ होता है और वही same to same ninth of November 2014 में अपने आप को रिपीट कर रहा है। तो शायद इस वजह से एक कनेक्शन बनता है जिससे प्रेजेंट की जो Vera Roy है वो पास्ट के निको से बात कर पाती है। और यहाँ पर एक छोटी सी बात मैं बता दूं कि निको जो है इस बात करने से पहले कि अभी ये तो एक अलग पड़ाव है, इससे एक अलग स्टेप है। इससे पहले क्या होता है कि जब इससे बात नहीं की हुई होती तो रिको इसी इसी तारीख को नाइन्थ ऑफ नवंबर टू 1989 को तो वीडियो रिकॉर्ड करके जब बाहर जाता है तो उसे पता चलता है कि उसके साथ वाले घर में किसी का मर्डर हुआ है। तो उस घर में जाके देखता है तो उसको दिखता है कि एक लेडी का मर्डर हो गया। जब उस मर्डर को देखकर वो भागता है तो एक गाड़ी के नीचे आ जाता है, उसकी डेथ हो जाती है। अब इस डेथ के बाद अब एक ये एक अलग सीन दिखाया गया है और इसी डेथ के बाद जब Vera Roy, मतलब इस डेथ के पहले ठीक Vera Roy और निको का जब कनेक्शन इस तूफान की वजह से बनता है, ये ठीक उसी से पहले दिखाया गया है कि जब निको जो है वो बाहर जाने ही वाला था और वीरा जो है उसको ये कहती है कि अगर तू बाहर गया तो एक गाड़ी के नीचे आके मर जाएगा। तो ये जो चेंजेस इसके अंदर दिखाए गए हैं जो उसका पास्ट जो बिल्कुल चेंज कर देती है, और इस पास्ट के चेंज होने से वीरा की लाइफ पे भी बहुत ज़्यादा, यानी प्रेजेंट की लाइफ पे डेफिनेटली यार आप अगर पास्ट को चेंज करोगे तो प्रेजेंट तो डेफिनेटली अफेक्ट तो होगा ही होगा, तो उससे वीरा का भी जो प्रेजेंट है वो अफेक्ट होता है। और जब उसकी नींद जब खुलती है ये सब होने के बाद, जब वो निको की जान बचा लेती है और उसकी जब अचानक से नींद खुलती है तो वो अपने आप को एक हॉस्पिटल के अंदर पाती है। और जब ये पास्ट जब चेंज करती है तो उसकी पास्ट चेंज करने के बाद डेफिनेटली कि भाई अब चीज़ें चेंज होने वाली हैं, अब वो एक नई लाइफ जीने वाली है Vera Roy, तो अपनी एक नई लाइफ वो जी रही होती है जब वो अपने पास, जब निको की जान बचा के वो पास्ट चेंज कर लेती है तो ये एक नई लाइफ को वो अचानक से भूल जाती है और उसको वो चीज़ें याद आती हैं कि उसके एक हस्बैंड था डेविड और उसकी एक उन दोनों की बेटी थी क्लोडिया, तो वो चीज़ें उसको याद आने लग जाती हैं। अब Vera Roy जो है वो अपनी नई जो ज़िंदगी है जो अभी वो चल रही थी पास्ट चेंज होने के बाद, वो बिल्कुल भूल जाती है कि भी हाँ उसकी लाइफ में कौन था, वो क्या बन चुकी है। अब उसे पता चलता है कि उसकी शादी अब हुई नहीं डेविड से, उसका कोई बच्चा ही नहीं है। तो अब वो इतनी बौखला जाती है कि अब उसे वो कनेक्शन वापस बनाना है, क्योंकि अब देखो यहाँ पर जो जो डायरेक्शन है वो मुझे काफ़ी पसंद आया, जो राइटिंग जो जो राइटर जो हैं जिन्होंने ये कहानी लिखी वो मुझे यहाँ पर बहुत पसंद आई कि उन्होंने अब जो उसकी नींद जो खुलती है वो उसी वक्त खुलती है नाइन्थ ऑफ नवंबर को, कि ये बहत्तर घंटे के लिए तूफान चलता है, नाइन्थ ऑफ नवंबर यानी तीन दिन के लिए तूफान चलना होता है। अब उसी टाइम उसकी आंखें खुलती हैं, उसी वक्त उसकी याददाश्त उस वक्त याद आती है कि वो निको से बात कर रही थी जब वो तूफान स्टार्ट हुआ होता है। तो अब उसके पास बहत्तर घंटे हैं ये सब कनेक्शन वापस बनाने में, निको से बात करने में, उसको बताने में कि भी वो ऐसा कुछ ना करे कि उसकी लाइफ पे कोई अफेक्ट पड़े, यानी वीरा की लाइफ पे कोई अफेक्ट पड़े। तब ये चीज़ें बताने के लिए उसके पास बहत्तर घंटे ताकि वो अपनी बेटी को वापस पा सके।
अब इस चीज़ में बहुत सारी चीज़ों के राज भी इसमें खुलते हैं। उसके पति का उसको पता चलता है कि वो उसे चीट कर रहा होता है, यानी कि डेविड जो है, जो उसका पति जो एक पैरेलल चीज़ बन जाती है, एक पास्ट चेंज होने के बाद जो डेविड है वो किसी और का पति बन चुका है और जो एक्चुअल में जो वीरा का जो पति था तो उसे पता चलता है कि दोनों को चीट कर रहा होता है। तो यहाँ पर ये कुछ चीज़ें चीज़ों का पता चलता है और इसमें एक सस्पेंस भी रखा गया है। सीरियसली अगर आप आंख खोल कर और अपने दिमाग के चक्षु, यानी आंख खोल के तो डेफिनेटली यार आप आंख खोल के ही मूवी देखोगे, बट दिमाग के चक्षु यानी दिमाग की आंखें खोल कर आप इस मूवी को थोड़ा सा भी अगर ध्यान से देखोगे तो वो सस्पेंस आपको सस्पेंस नहीं लगेगा, आप उसे मतलब आसानी से पकड़ लोगे यार। अब बात करें कि यार ये मूवी की जो एंडिंग है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। इसकी स्टोरी जो है वो एक अलग ही आपको एक्सपीरियंस देती है, जो आपको बहुत कुछ नया इसमें देखने को मिल जाता है। और परफॉर्मेंस की बात करें तो वो यार बहुत ज़्यादा आपको अट्रैक्ट करेंगी परफॉर्मेंस भी, स्टोरी भी, इसके अंदर डायरेक्शन है, वो सब चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। अब एक चीज़ मैं बता दूं कि जिन्होंने अभी तक डार्क जो सीरीज़ नहीं देखी है, जो एक टाइम ट्रैवल के ऊपर वो थी, तो वहाँ पर जैसे टाइम ट्रैवल को उन्होंने रिप्रेजेंट किया था उस उस सीरीज़ को देखने के बाद आप जब कोई भी आप टाइम ट्रैवल की कोई मूवी देखते हो तो आपको सब चीज़ें ऐसे लगती हैं कि यार ये क्या बच्चों का खेल चल रहा है। तो ऐसा ही फील मैंने जब इस मूवी को देख रहा था, ऐसा ही फील मैंने तब किया। ऐसा नहीं है कि ये जब मैंने फील किया ये मूवी कोई कम थी इसको मैंने इंजॉय नहीं किया, नहीं यार मैंने इसे बहुत इंजॉय किया। बट आप एकदम से इतना एक्सट्रीम लेवल की मास्टरपीस चीज़ देखते हो, फिर अचानक से आपने वो तीन सीज़न देखे, फिर अचानक से एक ऐसी मूवी देखते हो सिर्फ डेढ़ घंटे की, तो बहुत सारी चीज़ें मिस भी करते हो कि यार इसमें थोड़ा सा और इम्प्रूवमेंट होनी चाहिए थी, थोड़ी सी इसमें और इम्प्रूवमेंट होनी चाहिए थी। बट मैंने थोड़ा ध्यान से सोच कर देखा कि यार ये जो मूवी है वो डेढ़ घंटे की और डेढ़ घंटे में कितना इम्प्रूवमेंट कर सकते थे, बट इन्होंने जितना किया वो काबिल तारीफ़ है। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा eight out of ten star. बाकी अगर किसी ने ये मूवी देख रखी है तो प्लीज़ मुझे बताना कि आप लोगों को कैसी लगी। बाकी यार इसकी एंडिंग जो इसमें इन्होंने दिखाई ना, वो सच में मुझे काफ़ी पसंद आई और इसमें बहुत सारे ट्विस्ट भी आपको देखने के मिलेंगे, जो इसकी जो लाइफ जो चेंज होती है, और आपको ये बांध कर रखने वाली मूवी है। ऐसा नहीं है कि आपका स्टार्टिंग में इंटरेस्ट बना बाद में नहीं बनेगा, डेफिनेटली शुरू से लेके आखिर तक आप इस मूवी के साथ बंद कर ही रहोगे। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।